देश भर में आई फ्लू के केसेस बहुत बढ़ रहे हैं, जिससे देश में एपिडेमिक जैसी सिचुएशन हो रही है। इसके केसेस दिल्ली, बॉम्बे, अरुणाचल प्रदेश में ज्यादा देखने को मिल रहे हैं। अरुणाचल प्रदेश में तो कई स्कूल बंद भी कर दिए गए हैं। इससे आपको रेडनेस, इचिंग, डिस्चार्ज और आई स्वेलिंग जैसे शिकायतें हो सकती हैं। ये एक कंजक्टिव वायरस या बैक्टीरिया के कारण होता है। इन केसेस में इन्फेक्टेड पर्सन के टॉवल, टिश्यू या पर्सनल आइटम को यूज करने से ये बीमारी फैल सकती है। लेकिन अच्छी बात यह है कि ये सिर्फ टेम्परेरी है और ये जल्दी ही अपने आप ठीक हो जाता है। अगर इसमें से आपको कोई भी शिकायत है तो आप डॉक्टर को विजिट करें और सावधान रहें। अब दिल्ली में खुलेगा भारत का सबसे बड़ा म्यूजियम, युगे युगीन भारत नेशनल म्यूजियम।
दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम युगे युगीन भारत भी बनने जा रहा है।
अब तक का दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम ब्रिटेनियम म्यूजियम लंदन, जो कि बानवे हजार मीटर स्क्वायर फीट का है। युगे योगीन भारत नेशनल म्यूजियम को एक दशमलव सतारह लाख स्क्वायर मीटर का बनाया जाएगा, जिसमें 950 कमरे होंगे। ये भारत की 5000 साल पुरानी संस्कृत कल्चर को दर्शाएगा। इस म्यूजियम की अपडेट्स हम आपको टाइम से देते रहेंगे। अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें डेली spot. इस साल का दूसरा सुपर मून 1 अगस्त 2023 को देखा गया। सुपर मून का मतलब होता है कि चंद्रमा आम दिनों से बहुत बड़ा दिखाई देता है। इस सुपर मून को सट्रजन नाम दिया गया। ये धरती से सिर्फ तीन लाख सतवंजा हजार पाँच सौ तीस किलोमीटर दूर था, जिसको कि आराम से आंखों से देखा जा सकता था। इस साल का पहला सुपर मून जुलाई को देखा गया था और इस साल का आखिरी सुपर मून सितंबर में देखा जाएगा। सुपर मून की टर्म पहली बार 1979 में यूज हुई। I F S U FISU World University Games 2023 जो कि चाइना में खेली गई हैं, इसमें इंडिया ने ओवरऑल सेकंड पोजीशन हासिल की है। इंडिया ने टोटल 23 मेडल्स जीते, जिसमें से 19 गोल्ड, 5 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज थे। इतिहास में पहली बार डरबन इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में बेस्ट इंडियन एक्टर का अवार्ड जीता है मनोज बाजपेयी ने। ये अवार्ड उन्हें उनकी फिल्म जोरम के लिए दिया गया। इस फिल्म फेस्टिवल में फिल्म जोरम ने 2 अवार्ड जीते हैं। दूसरा अवार्ड जीता है पीयूष पुटी ने बेस्ट सिनेमैटिक ग्राफिक के लिए। ये film social inequality, social injustice with tribal और डिफॉरेस्टेशन के ऊपर बेस्ड है। ऐसी और अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें डेली spot.